नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे मशरूम दो प्याजा। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं इसमें कौन कौन सी सामग्री लगेगी और ये कैसे बनेगा। मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि हमने इसको किस तरह से बनाया। मशरूम दो प्याजा। तो सबसे पहले मशरूम को साफ़ करेंगे तो हमने पानी रख दिया है, उसमें हमने नमक डाल दिया, पानी हमारा उबल रहा है। अब इसी में हम मशरूम को डाल देंगे। हमने पहले सादे पानी से इसको एक बार धो लिया है और उसके बाद हम इसको गर्म पानी में डाल देंगे। वैसे तो आजकल मशरूम बहुत ही साफ़ आते हैं, लेकिन फिर भी इसकी सफाई बहुत ज़रूरी है। तो अब हम इसको उतार लेंगे और हम उसको तुरंत पानी में से ड्रेन कर दिए हैं। और अब हमने रखा है पैन, उसमें हमने डाल दिया है तेल और ये प्याज को हमने क्यूब में काट रखा है। तो इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। हल्का सा ही करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है ताकि इसका क्रंचीपन ना जाए। हल्का सा इसको फ्राई करके हम इसको निकाल लेंगे और फुल हमने फ्लेम रखा है ताकि ये सौगी ना हो। तो अब ये हो चुका है, चलिए हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में और उसके बाद हम मसाला तैयार करेंगे। तो पहले हम प्याज को सारा निकाल लेंगे और इसको हमने फुल फ्लेम पे ही किया है ताकि ये सौगी ना हो, क्योंकि इसका क्रंचीनेस थोड़ा सा बना रहेगा तभी ये अच्छा लगेगा। तो प्याज देखिए हमने निकाल लिया है और अब हम इसमें थोड़ा सा बटर डाल लेंगे। तो ये बटर भी हमने घर पे ही बनाया है, मैं इसका लिंक दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। ये होममेड बटर है। और अब इसमें हम थोड़े खड़े मसाले डालेंगे। तो इसमें हमने जीरा, लौंग, इलायची और तेज़पत्ता ले लिया है। तो ये सारे मसाले हम डाल देंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा सा आता है। हल्का सा भूनने के बाद हमने हरी मिर्च भी इसमें डाल देना है। और अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो प्याज को हमने बारीक काट के रखा है और करीब दो प्याज हमने बारीक बारीक काट लिया है, उसको हम डाल देंगे। और प्याज को हम अच्छे से भूनेंगे, इसको थोड़ा सा सुनहरा होने तक भून लेना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो देखिए अभी थोड़ा थोड़ा सुनहरा हो रहा है। और अब प्याज हमारा देखिए हो चुका है गोल्डन। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो एक चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें यूज किया है। और उसके बाद इसको भी हम भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन सारा निकल जाए, क्योंकि मसालों में अगर किसी भी चीज़ का कच्चापन रहता है तो आपकी सब्ज़ी बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेगी, स्वाद उसका बिगड़ जाएगा। आप कितने भी सामान इस्तेमाल कर लें, आपकी सब्ज़ी में वो टेस्ट नहीं आएगा।
तो अब हमारा प्याज और लहसुन दोनों भुन चुका है अदरक। अब हमने इसमें करीब तीन टमाटर के हमने प्यूरी बना लिए हैं, उसको हमने डाल दिया है। और इसी में हम मसाले ऐड कर देंगे तो टमाटर प्यूरी के साथ हमारे मसाले भी भुनते जाएँगे। तो इसमें हमने करीब आधा चम्मच हल्दी डाल दिया है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। तो दो चम्मच हमने धनिया पाउडर डाला है और एक चम्मच हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे। ये हमारे मसाले के चम्मच हैं जो छोटे-छोटे हैं, इसलिए हमने इस तरह से डाला है। और अब हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी मिर्च से आपकी सब्जी में तीखापन नहीं आएगा, लेकिन स्वाद और टेस्ट और कलर इसका बहुत अच्छा आएगा। अब इन सारे मसालों को हम टमाटर के प्यूरी के साथ अच्छे से भून लेंगे तब तक जब तक ये तेल ना छोड़ दे। तो इसको हम बराबर से चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। थोड़ी देर हमने इसको ढक दिया है ताकि अच्छे से ये पक जाए। और अब हम ढक्कन हटा के इसको एक बार चला लेंगे फिर से दोबारा और देख लेंगे कि मसाले हमारे नीचे से जल तो नहीं रहे हैं। तो अब देखिए मसाले हमारे लगभग भुन चुके हैं और अब हम इसमें और सारी चीज़ें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए मसाले हमारे पैन छोड़ने लगे हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मशरूम जो हमने अच्छे से साफ करके और कट करके रख लिया है, तो उसको हम ऐड कर देंगे और इसको हम मिक्स कर देंगे मसालों के साथ। तो पहले हम सारे मशरूम को अच्छे से मिक्स कर देंगे मसालों के साथ, उसके बाद हम इसमें पानी और बाकी चीज़ों को ऐड करेंगे। तो अब देखिए लगभग हमारे सारे मशरूम और मसाले एक साथ मिक्स मिक्स हो गए हैं। और अब हम इसमें डालेंगे काजू का पेस्ट। काजू के पेस्ट से बिल्कुल आपका स्वाद रेस्टोरेंट वाला आएगा और इससे थोड़ी सी सब्जी में रिचनेस आती है और स्वाद इसका एकदम बढ़ जाता है। तो अगर आप बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी स्वाद की सब्जी खाना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। और अब हम इसमें नमक डालेंगे और उसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे और जो प्याज हमने फ्राई करके रखा है उसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये प्याज हमने डाल दिया और पानी आप इसमें ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, क्योंकि अगर ज़्यादा पानी आपने डाल दिया तो इसकी ग्रेवी बिल्कुल पतली हो जाएगी, तब ये सब्ज़ी उतनी अच्छी नहीं लगेगी। आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा स्वाद चाहिए और उस तरह का टेक्सचर चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालें, बस उतना जितने से ये आपकी सब्ज़ी अच्छे से पक जाए। तो हमने जिसमें टमाटर की प्यूरी रखी थी उसी को धुल के हमने डाल दिया है और अब हम इसको थोड़ी देर ढक के और पकाएंगे ताकि हमारी सब्जी और मशरूम जो है वो अच्छे से पक जाए।
तो इसी तरह से हम इसको थोड़े से पका लेंगे और उसके बाद हम इसमें ढक्कन लगा देंगे। तो दो तीन मिनट बाद हमने ढक्कन हटा के देखा है। तो अभी हमारा मशरूम अच्छे से पका नहीं है तो इसलिए हम इसमें दोबारा ढक्कन लगा के और थोड़ी देर इसको और हम पकने देंगे। तो हमने ढक्कन लगा के थोड़ी देर इसको और पका लिया है। अब सब्ज़ी मेरी एकदम पक के तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे दूध की मलाई। ये करीब चार बड़े चम्मच हमने फ्रेश दूध की मलाई निकाल के रखी थी, उसको हम मिक्स कर देंगे। तो अब इसका टेक्सचर देखिए बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा ही तैयार हो जाएगा और सेम स्वाद आएगा। अगर आप एक बार बना लिए तो शायद आप रेस्टोरेंट से सब्ज़ी कभी नहीं मंगाएँगे मशरूम की। तो अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे चीनी। तो चीनी हमने करीब चौथाई चम्मच डाली है। वो इसलिए कि जो सब उसकी टमाटर की खटास होती है, वो ये चीनी बैलेंस कर देता है। स्वाद बिल्कुल नहीं चेंज होगा, बस टमाटर का जो खट्टापन है, वो थोड़ा सा बैलेंस कर देगा। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल पता नहीं चलेगा ये और बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा और सब्ज़ी में ग्लेस भी अच्छा आता है। तो अब हमने धनिया और कसूरी मेथी को डाल दिया है और थोड़ा सा हम इसको एक मिनट और पकाएँगे, उसके बाद हम इसको गैस से उतार लेंगे। तो अब एक लग, मिनट लगभग हो चुका है और अब हम गैस से उतार लेते हैं सब्ज़ी को। सब्ज़ी हमारी बिल्कुल रेडी है और इसको हम सर्व कर देते हैं प्लेट में। तो ये सब्ज़ी हमारी बनके रेडी हो चुकी है और उम्मीद है आपको भी पसंद आएगी। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी बजा दीजिएगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। फिर मिलेंगे एक नए टेस्टी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।